नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, बिहार में तबादले का इंतजार कर रहे सरकारी शिक्षकों के लिए बड़ी खबर सामने आ गई है। जी आपको बता दें कि Transfer-Posting को लेकर के जो पॉलिसी बनाई जा रही थी वो तैयार हो गई है और इस पॉलिसी से जुड़ी हुई जो अंदर की बात है वो निकलकर सामने आ गई है। जी आपको बता दें कि शिक्षक पिछले करीब दो साल से इंतजार कर रहे हैं। साफ तौर पर देखा जा सकता है कि जो शिक्षकों का इंतजार है वो कहीं ना कहीं थोड़ा लंबा हो गया है, लेकिन पिछले दिनों शिक्षा मंत्री ही क्यों ना हो या फिर एसीएस एस सिद्धार्थ ही क्यों ना हो, दोनों की ओर से कहा गया था कि पॉलिसी अब तैयार हो चुकी है, बस जो फाइनल टच देना बाकी रह गया था बस वही बचा हुआ है। तो ऐसे में आपको बता दें कि Transfer-Posting को लेकर के ही जो पॉलिसी तैयार हो रही है उससे जुड़ी जो अंदर की बात है वो सामने आ गई है। जी हाँ, अगर पॉलिसी की बात करें तो पिछले बार इसमें चार बार बदलाव किए जा चुके हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि जो पॉलिसी है उसमें पिछले दिनों चार बार बदलाव हो चुके थे, लेकिन इसके बावजूद उसे अंतिम रूप नहीं दिया गया था। लेकिन अब बता दें कि पॉलिसी में पांचवी बार बदलाव हुआ है और इसके बाद जो बड़ी खबर है पॉलिसी को लेकर के वो सामने आ गई है। जी हाँ, नए बदलावों में रिटायर होने वाले शिक्षक और मुख्यालय से दूर नियुक्ति की मांग करने वाले शिक्षकों को भी प्राथमिकता मिलेगी। हालांकि इससे पहले दिव्यांग और रोगग्रस्त शिक्षकों को ऐच्छिक पोस्टिंग पर शिक्षा विभाग की सहमति बन चुकी है। वहीं अगर नए पॉलिसी की बात करें तो उसके अनुसार शिक्षा विभाग बारह श्रेणियों में शिक्षकों को बांटकर उनका ट्रांसफर करेगा। इन बारह श्रेणियों में शहरी, अर्ध शहरी, ग्रामीण, दियारा, पहाड़ी, दिव्यांग, रोगग्रस्त, रिटायर होने वाले, महिला, पति पत्नी और मुख्यालय से दूर ऐच्छिक पोस्टिंग की मांग करने वाले हैं। वहीं आपको बता दें कि ऐसा कहा जा रहा है कि जो नई पॉलिसी तैयार हुई है उससे कहीं ना कहीं पांच लाख पचास हजार शिक्षकों को लाभ होने वाला है, फायदा होने वाला है। शिक्षा मंत्री सुनील कुमार की माने तो शिक्षकों के Transfer-Policy पर बड़े ही जोर शोर से काम किया जा रहा है और अंदाजा लगाया जा रहा है, ऐसा कहा जा रहा है मंत्री जी की ओर से कि इस महीने के अंत तक जो पॉलिसी है वो आधिकारिक रूप पर सामने आ सकती है।
हालांकि निर्णय और उसको लागू करने में कुछ समय लग सकता है। इस बीच हम आपको ये भी बता दें कि शिक्षकों की Transfer-Posting Policy में अब तक चार बार संशोधन हो चुके हैं। हर बार शिक्षकों के द्वारा उठाए गए मुद्दों को संशोधनों में शामिल किया गया। अब पांचवी बार संशोधन हो रहा है। शिक्षा विभाग के अधिकारियों के मुताबिक शिक्षकों की हर तरह की आपत्ति को ध्यान में रखकर जो पॉलिसी है वो बनाई जा रही है। वहीं पॉलिसी के अनुसार ये भी आपको बता दें कि सरकारी स्कूलों को पांच श्रेणियों में बांटा गया है। पहला, नदियों के पार वाले स्कूल, दूसरा, पहाड़ी इलाकों के स्कूल, तीसरा, अर्ध शहरी इलाकों के स्कूल, चौथा, शहरी इलाकों के स्कूल और पांचवा, ग्रामीण इलाकों के स्कूल। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो ये पॉलिसी को लेकर के जो बड़ी खबर है वो निकल करके सामने आ गई है। और जो लंबे समय से शिक्षक अपने तबादले का इंतजार कर रहे थे, अब वो इंतजार कहीं ना कहीं खत्म होने वाला है। पिछले दिनों आपको बता दें कि Transfer-Posting Policy को लेकर के ही शिक्षकों के बीच पूरा गुस्सा और आक्रोश जो है वो देखने के लिए मिला था। अपनी मांगों को लेकर के शिक्षक सड़क पर उतर चुके थे Transfer-Posting की मांग को लेकर के। लेकिन तमाम गतिविधियों के बीच जब काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी हो गई है और इस दौरान जो Transfer-Posting Policy थी वो भी तैयार की जा रही थी, तो अब ये बड़ी खबर निकल करके सामने आ गई है कि शिक्षकों का जो इंतजार था वो खत्म होने वाला है और Transfer-Posting को लेकर के वो जो पॉलिसी है वो तैयार हो गई है और पॉलिसी में किन-किन बातों को प्रमुखता से लिया गया है उन सभी को हमने आपके साथ साझा कर दिया है। हालांकि ये तो देखने वाली बात होगी कि Transfer-Posting को लेकर के जब पॉलिसी सामने आती है तो उस वक्त शिक्षकों का क्या कुछ रिएक्शन होगा। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।